हेलो दोस्तों, इस सीरीज़ का नेक्स्ट पार्ट लेके मैं हाजिर हूँ। शुरू करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, इससे बहुत हेल्प होता है। तो ठीक है दोस्तों, और ज़्यादा बकबक करके आप लोगों का टाइम वेस्ट ना करके चलिए एक्सप्लेनेशन को जल्दी से शुरू करते हैं। इस पार्ट के स्टार्ट में हम देखते हैं कहीं पर सूरज ढल रहा है और ऐसे ब्यूटीफुल सीन में एक लड़के के साथ पिगी बैग राइड लेके हमारी प्रिंसेस एमिला काफ़ी मज़े कर रही थी। वो दोनों एक दूसरे से काफ़ी सारे बातें करते हैं। उसी वक्त हमारे प्रिंस एक अलग से रूप में यहाँ पर आते हैं और प्रिंसेस को पुकारते हैं। उसे देख के प्रिंसेस कहती है कि ये तो मेरा सेवियर है, आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? आपका हाथ तो ठीक है ना? तो प्रिंस कहता है कि हाँ, उस चोट को तो ठीक होना चाहिए था, लेकिन किसी ने उस चोट को रीओपन कर दिया। ये सुन के प्रिंसेस कहती है कि क्या? कौन है वो बास्टर्ड जिसने आपके साथ ऐसा किया? वो ये सब बता ही रही थी कि तभी पीछे से आके वो लड़का हमारी प्रिंसेस का हाथ पकड़ लेता है। ये देख के प्रिंस कहता है कि ये लड़का कौन है? तो हमारी प्रिंसेस बताती है कि ये तो फे है, हम दोनों बचपन से एक साथ बड़े हुए हैं और हम दोनों को कोई भी सेपरेट नहीं कर सकता। ये सुन के प्रिंस कहता है कि ओ अच्छा, तो ये तुम्हारा चाइल्डहुड स्वीटहार्ट है, लेकिन तुम अब इससे और नहीं मिल सकती। ये कहते हुए हमारे प्रिंस प्रिंसेस के हाथ पकड़ लेता है। इससे तो प्रिंसेस काफी गुस्सा हो जाती है और कहती है कि आप ये सब क्या कर रहे हो, छोड़ो मेरा हाथ। ये सुन के प्रिंस अपने मुंह के ऊपर जो नकाब लगाया हुआ था वो नकाब खोलते हुए कहता है कि तुम इसके साथ और नहीं मिल सकते क्योंकि तुमने मेरे साथ शादी किया है। प्रिंस का इतना ज़्यादा डरावना स्माइल देख के हमारी प्रिंसेस तो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि प्रिंस जी आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? तभी पीछे से एमिला का भाई भी चला आता है और हमारे फे को मारने लगता है चाबुक से। इस तरह वो दोनों को अलग कर दिया जाता है। ये सब हमारी एमिला अब तक अपने सपने में देख रही थी। वो सपने में इतना सब कुछ देख के बहुत ज़्यादा घबरा गई थी और वो रोते हुए कह रही थी कि ऐसा मत करो तुम लोग, ऐसा मत करो प्लीज़। उस वक्त हमारी टेली प्रिंसेस को जगाने की कोशिश कर रही थी कि प्रिंसेस अब उठ जाइए, बहुत देर हो चुका है, अब उठ जाइए। और पीछे हमारा प्रिंस खड़ा हुआ था। बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बाद आखिरकार टेली प्रिंसेस को जगा पाती है। प्रिंसेस उठने के बाद जब वो अपने सामने प्रिंस को देखता है तो वो बहुत ही ज़्यादा शर्मा जाती है और झट से उठ के अपने आप को ढक लेती है चादर से। फिर वो गुस्से में आके चिल्लाते हुए कहती है कि क्या तुम्हें मैनर्स नहीं है, तुम नॉक करके नहीं आ सकते थे क्या? प्रिंसेस से ये सब सुन के हमारी टेली धीरे से प्रिंसेस के पास जाती है और उसके कानों में कहने लगती है कि असल में उसने बहुत बार नॉक किया था, लेकिन आपने तो दरवाज़ा ही नहीं खोला क्योंकि आप तो सो रही थी ना। ये सुन के हमारी प्रिंसेस समझ जाती है कि गलती असल में उसकी ही है। फिर वो थोड़ा सा शांत होती है। उसी वक्त हमारी प्रिंसेस के नज़र जाता है उसी बुक के ऊपर जिस बुक को हमारी छोटी प्रिंसेस ने कल रात हमारी प्रिंसेस को गिफ्ट किया था।
वही वो दोस्तों, आप लोग समझ रहे हो ना? इसे देख के हमारी प्रिंसेस थोड़ा सा शर्मा जाती है। फिर हमारी प्रिंसेस थोड़ा सा गुस्सा दिखाते हुए कहती है कि कल सारी रात तुम यहाँ पर नहीं आए थे तो अब यहाँ पर क्यों आए हो? ये सब कहने के बाद उसे रियलाइज़ होता है कि उसने क्या कह दिया और क्यों कहा। वो तो नहीं चाहती थी कि प्रिंस यहाँ पर आए तो उसने ये सब क्यों कहा? हाँ हाँ मिला, हम लोग समझ सकते हैं, तुम्हें कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। ये सब सुनने के बाद प्रिंस कुछ वक्त खामोश रहता है, फिर वो कहता है कि तुम जल्दी से अपने कपड़े पहन लो, हमें टी सर्व करने जाना पड़ेगा, कुछ भी हो जाए हमें सेरेमनी को ख़त्म करना ही पड़ेगा, तो तुम जल्दी से कपड़े पहन के तैयार हो जाओ। ये कह के हमारे प्रिंस वहाँ से जाने लगते हैं। तभी हमारी प्रिंसेस उसे पुकारते हुए कहती है, लेकिन हमने तो अभी तक वो फ़र्स्ट नाइट का वाइन नहीं पिया। तो हमारे प्रिंस अपने आसपास देखता है और उसे सारे वाइन का जग खाली दिखता है। ये देख के हमारे प्रिंस प्रिंसेस से कहता है कि क्या उन सबको तुमने नहीं पी लिया? ये सुन के हमारी प्रिंसेस थोड़ा सा शर्मा जाती है और कुछ भी नहीं बोल पाती। फिर हमारे प्रिंस उसे तैयार होने के लिए कह के रूम से निकल जाता है। फिर हमारे प्रिंस क्यूयान से कहता है कि तुम जल्दी से कैरेज को रेडी करो, हम लोग यहाँ से पंद्रह मिनट में निकलने वाले हैं। तो क्यूयान हँसते हुए कहता है कि ओके सर। इसके बाद क्यूयान अपने पीछे टैली को देखता है तो वो टैली से पूछता है कि फे कौन है? ये सुन के हमारी टैली काफी गुस्सा हो जाती है और उसके मुंह के ऊपर दरवाजा बंद कर देती है। इससे तो हमारा क्यूयान बेचारा काफी कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि टैली कल तो काफी ज्यादा जेंटल थी, आज उसे अचानक से क्या हो गया। हमारी प्रिंसेस अपने नींद में फे कह के चिल्ला रही थी, इस वजह से हमारे क्यूयान और प्रिंस दोनों ने ही फे का नाम सुन लिया था। असल में ये फे कौन है? क्या ये सच में हमारे प्रिंस का लव राइवल है? ये हमें आगे पता चलेगा। इसके बाद सीन बदलता है और हमें राजा रानी का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर हमारे प्रिंस और प्रिंसेस राजा रानी को ग्रीट करते हैं। प्रिंसेस को देख के यहाँ पर हमारी रानी राजा से कहता है कि देखो हमारी डॉटर इन लॉ कितनी प्यारी है ना, इसलिए हम लोगों को उसे कुछ गिफ्ट देना चाहिए। इसे राजा भी मान जाता है और हमारी एमिला से पूछता है कि एमिला तुम बताओ तुम्हें क्या गिफ्ट चाहिए। तो हमारी प्रिंसेस कहती है कि इस राज्य में मेरा अभी तक कोई नाम नहीं है हान लैंग्वेज में, इसलिए मैजेस्टी मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ आप मुझे एक नाम दीजिए। अगर आप मुझे एक नाम देंगे तो मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। ये सुन के हमारे राजा कहते हैं कि अच्छा नाम। फिर वो रानी की तरफ देखते हुए कहता है कि रानी आप ही एक नाम सोचिए, क्योंकि आपने ही इस आइडिया को सजेस्ट किया था, इसलिए मुझे लगता है कि तुम्हें ही उसके लिए एक नाम चूज करना चाहिए। तो रानी भी मान जाती है। फिर वो सोचने लगती है कि प्रिंसेस को क्या नाम दिया जाए। बहुत सोचने के बाद वो डिसाइड करती है कि प्रिंसेस का नाम होगा मिंगयोन, जिसका मतलब है ब्राइट मून।
फिर हमारी रानी राजा की तरफ़ देखती है तो राजा भी ये नाम अप्रूव कर देता है और कहता है कि तो फिर आज से हम प्रिंसेस अमीला को यही नाम से पुकारेंगे। इसके बाद वो कहती है कि मैंने सुना था एक मैरिड वुमेन को हमेशा अपने हस्बैंड का नाम लेना चाहिए तो मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ कि आप मुझे प्लीज़ इम्पीरियल फैमिली का नाम दीजिए ताकि हमारे दोनों कंट्रीज़ में शांति कायम रहे। ये बात सुन के हमारे राजा प्रिंसेस को हँसते हुए कहता है कि क्या तुम्हें ये बात कहने के लिए राजा ने आई I mean mean, तुम्हारे पापा ने कहा है? ये सुन के तो हमारी प्रिंसेस चौंक जाती है और कहती है कि क्या आपको कैसे पता चला? हाँ आप सही हो, ये मुझे पापा ने ही कहने के लिए कहा था। इसके बाद हमारे राजा मुस्कुराते हुए कहता है कि ठीक है, ये बात तुम्हारे पापा या तुम जिसने भी कहा हो, मुझे तुम्हारी बात को टालना नहीं चाहिए। फिर वो वहाँ पर बैठे हुए अनाउंस कर देता है कि तो फिर आज से प्रिंसेस अमिला इम्पीरियल फैमिली का नाम लेती है। ये सुन के हमारी प्रिंसेस बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और खुशी खुशी राजा को thank you कहती है। इसके बाद हमारे राजा रानी को कहता है कि तुम्हें यहाँ पर और ज़्यादा रुकना नहीं चाहिए, ये जगह ठंडी होती जा रही है, तुम जाओ अंदर जाके रेस्ट करो। ये सुन के हमारी रानी भी मान जाती है और राजा को बाय कहते हुए अंदर चली जाती है। इसके बाद सीन बदलता है और हमें प्रिंस और प्रिंसेस का सीन दिखाया जाता है। वो दोनों राजा रानी से मिलके वापस जा रहे थे और रास्ते में हमारे प्रिंस एकदम चुप करके चल रहा था, कुछ भी नहीं बोल रहा था। ये देख के हमारी प्रिंसेस अपने मन में सोचती है कि प्रिंस जी कितने बोरिंग आदमी है। तभी हमारी प्रिंसेस को लगने लगता है कि उन लोगों को कोई फॉलो कर रहा है। उसी वक्त कोई मास्क पहन के झाड़ियों से उन लोगों को डराने की कोशिश करती है। ये देख के हमारी प्रिंसेस एक पत्थर हाथ में लेके उसे मारने की कोशिश करती है। तभी वो मास्क पहनी हुई लड़की कहती है कि मत मारो, मैं हूँ, मैं बिग ब्रदर, अब मत मारो मुझे। उसकी आवाज़ सुन के हमारी प्रिंसेस समझ जाती है कि ये तो छोटी प्रिंसेस है। फिर हमारी प्रिंसेस उस पत्थर को फेंक देती है और छोटी प्रिंसेस से कहने लगती है कि मैंने तो सोचा था कि तुम एक असैसिन हो। इसके साथ साथ वो ये भी कहती है कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि मुझे बिग ब्रदर मत कहा करो, मुझे नाइन्थ सिस्टर इन लॉ कहा करो। तो छोटी प्रिंसेस कहती है कि ठीक है नाइन्थ सिस्टर इन लॉ। इसके बाद प्रिंस जी हमारी छोटी प्रिंसेस से कहने लगता है कि क्या तुम्हें अभी स्कूल नहीं जाना है? तो छोटी प्रिंसेस कहती है कि टीचर ने कहा मैं आज जल्दी घर जा सकती हूँ क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया है। ये सुन के प्रिंस मुस्कुराते हुए कहता है कि ओ अच्छा, तो ऐसी बात है, क्या थर्ड ब्रदर को इसके बारे में पता है? ओ एम जी, प्रिंस हंसते हुए कितने प्यारे लगते हैं ना। फिर हमारी छोटी प्रिंसेस कहती है कि हाँ ब्रदर को पता है, उसने ही तो ये अप्रूव किया है। ये सब बातें चल ही रहा था कि तभी पीछे से एक गार्ड आता है और वो हमारे प्रिंस को कहता है कि मैजेस्टी ने आपको बुलाया है प्रिंस जी, आप चलिए मेरे साथ, राजा आपके लिए इंतज़ार कर रहा है। ये सुन के हमारे प्रिंस भी मान जाता है और वहाँ से चला जाता है और जाते हुए कहता है कि तुम सिस्टर इन लॉ का ख्याल रखना। तो हमारी छोटी प्रिंसेस भी मान जाती है।
इसके बाद वो प्रिंसेस की हाथ पकड़ते हुए उसे ले जाती है। वो हमारी प्रिंसेस को गार्डन पे ले जाती है और यहाँ पर बहुत सारे फूलों को दिखाने लगती है। इतने सारे सुंदर फूल देख के हमारी प्रिंसेस तो काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। वो दोनों आपस में बातें कर रहे थे, तभी वहाँ पीछे से एक लड़की आती है और वो हमारी प्रिंसेस को भला बुरा सुनाने लगती है। लेकिन क्यों? क्योंकि हमारी प्रिंसेस फॉरेन कंट्री से आई है, इस वजह से वो लोग प्रिंसेस के नाम को लेके बुरा भला कह रही थी कि प्रिंसेस अमिला का नाम तो ठीक से कहा भी नहीं जाता, ये नाम तो अजीब है, वगैरह वगैरह। ये सब सुन के हमारी छोटी प्रिंसेस काफ़ी गुस्सा हो जाती है और वो उनसे कहने लगती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम नाइन्थ सिस्टर इन लॉ से इस तरह बातें कर रहे हो? तुम्हें उनके नाम को लेके ऐसे मज़ा नहीं करना चाहिए। तुम्हें पता है कि आज ही फादर ने हमारे प्रिंसेस को आई I mean mean, Emila को इम्पीरियल नाम दिया है। अब उसका नाम हो गया है ली मिंगयू। तो तुम्हें नाइन्थ सिस्टर इन लॉ से ठीक तरह से पेश आना चाहिए। ये सारी बातें हमारी छोटी प्रिंसेस उन लड़कियों को बता देती है। उस वक्त हमारी बड़ी princess I mean princess Emila छोटी प्रिंसेस से पूछती है कि ये लोग कौन है? छोटी प्रिंसेस इसका आंसर दे पाती, उससे ही पहले वो मेन गर्ल हमारी छोटी प्रिंसेस से पूछती है कि तुम इस वक्त यहाँ पर क्या कर रही हो? तुम्हारा स्कूल नहीं है? क्या तुम फिर से अपने टीचर से भाग आई? ये सुन के छोटी प्रिंसेस चीखे कहती है कि इससे तुम्हें मतलब? इससे वो लड़की कहने लगती है कि हाँ इसमें मेरा कोई मतलब नहीं है, लेकिन कुछ देर पहले मैंने थर्ड प्रिंस को देखा, वही मुझसे ये सब पूछ रहे थे, इसलिए मैंने तुमसे पूछ लिया। ये सब बोलने के बाद वो कहती है कि अब मुझे जाना पड़ेगा, मेरा कुछ काम है। और ये कहते हुए वो वहाँ से चली जाती है। वापस जाते टाइम ये मेड नोटिस करती है कि उसकी लेडी तो काफ़ी गुस्से में है। उसके जाने के बाद हमारी प्रिंसेस एमिला छोटी प्रिंसेस से कहती है कि वो सच में मुझे बहुत ज़्यादा हेट करती है। इसके बाद वो छोटी प्रिंसेस की तरफ़ देखते हुए कहती है कि क्या तुम सच में स्कूल से भाग आई हो? ये सुन के तो छोटी प्रिंसेस के पसीने छूटने लगते हैं और वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है। फिर वो एक्सक्यूज दिखाते हुए कहती है कि अब मुझे जाना पड़ेगा, मुझे एक ज़रूरी काम याद आ गया। लेकिन हमारी प्रिंसेस एमिला उसे रोक लेती है और कहती है कि इतनी जल्दी क्या है, मुझे अभी भी बहुत सारी क्वेश्चन तुमसे पूछना है। और इसी फनी सीन के साथ ये पार्ट खत्म होता है। इसके नेक्स्ट पार्ट में हम लोग हमारी प्रिंसेस का एक न्यू एडवेंचर को देखेंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इससे बहुत हेल्प होता है दोस्तों, बहुत हेल्प होता है। तो फिर ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिए। Okay then, bye bye friends.